नमस्कार मेरे प्यारे बच्चों, स्वागत है आपके अपने YouTube channel the PCM Vision में। प्यारे बच्चों, आज की इस वीडियो के माध्यम से हम लोग class 8 social science और संस्कृत जो आज यानी कि 6 जनवरी को जो आप सभी के स्कूल में weekly test एग्जाम हुआ है उसके answer key को बताने वाला हूं। तो साथ ही साथ मिलाते चलिए और लास्ट में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि social science में आप लोगों ने कितना क्वेश्चन सही किया है और संस्कृत में आप लोगों ने कितना क्वेश्चन सही किया है। और हाँ, जो भी विद्यार्थी हमारे वीडियो को देख करके गए होंगे उन्होंने लगभग आपका सारा क्वेश्चन सही करके आया होगा, क्योंकि जितना मैंने आप सभी को पढ़ाया था उससे एक भी क्वेश्चन आपका बाहर नहीं गया है। और इसी प्रकार से आप सबों को जो आप सभी का मार्च में जो फाइनल बोर्ड एग्जाम होने वाला है उसका तैयारी आपको करवाया जाएगा। तो चैनल को अभी तक आप लोगों ने सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब आप लोग जरूर कर लीजिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं और एक एक करके सारे क्वेश्चन को यहाँ पे हम लोग देख लेते हैं। तो देखिए बच्चों, सबसे पहले यहाँ पे हम लोग social science के answer key को देखेंगे, फिर संस्कृत के answer key को देखेंगे, ठीक है। तो देखिए आपका social science में पहला क्वेश्चन क्या पूछा गया था कि शारदा कानून कब बना। तो शारदा कानून आपको मैंने पढ़ाया था उन्नीस सौ उनतीस ईस्वी में बना हुआ है। ऑप्शन नंबर बीस का करेक्ट आंसर होगा शारदा कानून उन्नीस सौ उनतीस में बना है, ठीक है। उसके बाद देखिए दूसरा क्वेश्चन क्या पूछा गया था कि सती प्रथा पर रोक लगाने में सराहनीय भूमिका किसने निभाई। तो सती प्रथा पर रोक लगाने में सराहनीय भूमिका आपका राजा राम मोहन राय ने निभाया था। ऑप्शन नंबर बीस का करेक्ट आंसर होगा राजा राम मोहन राय। उसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन आपका क्या पूछा गया था कि रांची की दीपिका कुमारी किस खेल से संबंधित है। तो रांची की दीपिका, दीपिका कुमारी आपका तीरंदाजी से संबंधित है। ऑप्शन नंबर बीस का करेक्ट आंसर होगा तीरंदाजी। उसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन आपका क्या दिया गया है कि सर्वप्रथम पुणे में विधवा आश्रम की स्थापना किसने की। तो ये आपका पंडित रामाबाई ने किया था। ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर होगा पंडित रामाबाई। उसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन आपका क्या पूछा गया था कि हिंदू विधवा पुनर्विवाह अधिनियम को मान्यता कब दी गई। तो हिंदू विधवा पुनर्विवाह अधिनियम को आपका अठारह सौ छप्पन ईस्वी में मान्यता दिया गया था। ऑप्शन नंबर बीस का करेक्ट आंसर होगा अठारह सौ छप्पन ईस्वी। देखिए लगभग लगभग आपका सारा क्वेश्चन मैंने पढ़ाया था, वही क्वेश्चन आपका आया हुआ है, उसे एक भी क्वेश्चन आपका बाहर नहीं गया। और मैं आप सभी को बता देना चाहूँगा बच्चों कि आप सभी का जो फाइनल बोर्ड एग्जाम होगा ये आपका मार्च में आपका फाइनल बोर्ड एग्जाम होने वाला है, जो कि अब आपका दो महीने से भी कम का समय बचा हुआ है। तो कौन-कौन से बच्चे class 8 के फाइनल बोर्ड एग्जाम की तैयारी आप लोग करना चाहते हैं, इसी प्रकार से मैं आपको तैयारी कराने वाला हूं और वहां भी फाइनल बोर्ड एग्जाम में भी आपको डायरेक्ट क्वेश्चन देखने को मिलेगा। आप लोग कमेंट करके जरूर बताइएगा कि किसको किसको फाइनल बोर्ड एग्जाम की तैयारी करनी है। साथ ही साथ वो बच्चे आप लोग चैनल को सब्सक्राइब करके जरूर रख लीजिएगा, ठीक है। उसके बाद देखिए क्वेश्चन देखिए आपका क्या है कि स्वच्छ भारत अभियान किस राजनेता के जन्म दिवस पर दो हज़ार चौदह से प्रारंभ किया गया। तो यह आपका महात्मा गांधी के जन्म दिवस, दिवस पर दो हज़ार ईस्वी से प्रारंभ किया गया था। ऑप्शन नंबर बीस का करेक्ट आंसर होगा महात्मा गांधी। उसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन आपका क्या पूछा गया था कि खुले में शौच करने से कौन कौन सी बीमारियां पैदा होती है। तो खुले में शौच करने से आपका हैजा भी हो सकता है, पेचिश भी हो सकता है और आपका टाइफाइड भी हो सकता है, यानी कि ये सभी बीमारियां आपका पैदा होती है। ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट आंसर होगा इनमें से सभी। उसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन आपका क्या क्या दिया गया है कि झारखंड में भीमराव अंबेडकर आवास योजना का शुभ आरंभ कब किया गया था। तो झारखंड में जो आपको भीमराव अंबेडकर आवास योजना है बच्चों, इसकी शुरुआत आपका 15 अप्रैल 2016 को किया गया था। ऑप्शन नंबर ये इसका करेक्ट आंसर होगा 15 अप्रैल 2016। उसके बाद देखिए नौवां क्वेश्चन आपका क्या पूछा गया था कि गांव में पानी, नाली आदि की आपूर्ति करने की जवाबदेही किसकी होती है। तो मैंने आपको पढ़ाया था, अगर गांव में कोई भी समस्या होती है पानी को लेकर के तो नाली को लेकर के, तो अब भी और भी कोई प्रकार की समस्या आपके गांव में होती है तो इसकी जो जवाबदेही होती है बच्चों ये किसका होता है, तो ये होता है आपका ग्राम पंचायत का। ठीक है, ऑप्शन नंबर बीस का करेक्ट आंसर होगा ग्राम पंचायत। अगला क्वेश्चन देखिए आपका क्या पूछा गया था कि समाज में लोगों के बीच भेदभाव को मिटाने में निम्न में से कौन मदद करता है। तो देखिए भेदभाव कब मिटेगा, छुआछूत कब मिटेगा, जब क्या होगा समाज हमारा शिक्षित होगा। तो ये कौन मिटाने में मदद करेगा, तो ये आपका शिक्षा मदद करेगा। ठीक है, सारे लोग शिक्षित हो जाएंगे तो एक दूसरे से छुआछूत की भावना को नहीं रखेंगे। तो ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर होगा शिक्षा। उसके बाद देखिए अब आपका सब्जेक्टिव क्वेश्चन पूछा गया था आपका सेक्शन बी में, और देखिए यहाँ पे आपका टोटल पांच सब्जेक्टिव क्वेश्चन पूछा गया था और प्रत्येक क्वेश्चन आपका चार चार नंबर का था। ठीक है, और ये आपका लघु उत्तरीय प्रश्न यानी कि इसके उत्तर को ज़्यादा बड़ा बड़ा करके नहीं लिखना था। तो ठीक है, तो देखिए पहले क्वेश्चन को पढ़ते हैं, उसके बाद हम लोग इसके आंसर को देखते हैं। तो देखिए बच्चों ग्यारह नंबर का आपका क्वेश्चन क्या पूछा था कि सती प्रथा से आप क्या समझते हैं। उसके बाद बारहवां क्वेश्चन आपका पूछा था कि 18 वर्ष से कम उम्र में लड़कियों को शादी करने से क्या नुकसान है, ये भी क्वेश्चन कराया हुआ है। अगला क्वेश्चन उसके बाद देखिए क्या पूछा था कि महेंद्र सिंह धोनी के बारे में संक्षिप्त में लिखें। उसके बाद चौदह नंबर का क्वेश्चन था कि झारखंड के किन किन जिलों में फ्लोराइड युक्त पानी की समस्या है। पंद्रह नंबर का आपका क्वेश्चन था कि मुखिया के किन्हीं चार कामों को लिखे। ठीक है, तो ये आपका सब्जेक्टिव क्वेश्चन था और ये सारा सब्जेक्टिव और ऑब्जेक्टिव मैंने आपको करवाया हुआ था। अगर आपको विश्वास नहीं हो रहा है तो जो आपका इंपॉर्टेंट क्वेश्चन का वीडियो है उसे आप लोग जाकर के देखिए तो आपको विश्वास हो जाएगा। ठीक है, और इसी प्रकार से फाइनल बोर्ड एग्जाम की आपको तैयारी करवाई जाएगी एकदम धांसू तरीके से। आप लोग चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और जुड़ जाइए चैनल से। ठीक है, देखिए क्वेश्चन आपका ग्यारह नंबर का क्या था कि सती प्रथा से आप क्या समझते हैं। तो देखिए यदि पति मर गया तो जिंदा पत्नी को उसी के साथ जलाने की प्रथा को क्या कहते थे, सती प्रथा कहा जाता था। उसके बाद देखिए आपका बारह नंबर का क्वेश्चन क्या था कि 18 वर्ष से कम उम्र में लड़कियों को शादी करने से क्या नुकसान है। ठीक है, तो इसके क्या नुकसान थे, तो देखिए अनेक तरह की बीमारियों से ग्रसित होना, जैसे शारीरिक कमजोरी, मानसिक तनाव इत्यादि एवं समय से पहले ढलती उम्र का दिखना तथा सामाजिक दायित्वों का सही निर्वहन नहीं कर पाती है। ठीक है, ये आपका क्या है, नुकसान है ये 18 वर्ष से कम उम्र की उम्र की लड़कियों को शादी करने का। ठीक है, उसके बाद देखिए आपका तेरहवां क्वेश्चन क्या था कि महेंद्र सिंह धोनी के बारे में संक्षिप्त में लिखा, यानी कि शॉर्ट में यहाँ पे महेंद्र सिंह धोनी के बारे में आप क्या जानते हैं उसके बारे में लिखना था। ठीक है, तो देखिए यह एक महान क्रिकेटर है जो भारतीय टीम के कप्तान रह चुके हैं और वर्ल्ड कप तथा आईपीएल क्रिकेट टूर्नामेंट में अपनी कप्तानी में अपना परचम लहराया है, यानी कि कई प्रकार के इन्होंने टूर्नामेंट को जीता है। ठीक है, वर्ल्ड कप जीता है, टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप जीता है, चैंपियन ट्रॉफी जीता है, आईपीएल का ट्रॉफी आपका जीता है। ठीक है, तथा ये झारखंड की राजधानी रांची के रहने वाले हैं। तो ये आपका शॉर्ट में हो गया महेंद्र सिंह धोनी के बारे में। उसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन आपका क्या था कि झारखंड में किन किन जिलों में फ्लोराइड युक्त पानी की समस्या है, तो ये आपका पलामू और गढ़वा में है। उसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन आपका क्या था कि मुखिया के किन्हीं चार कामों को लिखें, तो आपका क्या मुखिया का काम क्या होता है, सड़क, गांव के सड़कों को बनाना, नाली एवं जन समस्याओं का समाधान करना तथा अपने स्तर पर कार्य करना, और भी जैसे पेंशन करवाना, ठीक है, आपका योजनाओं को जनता तक पहुंचाना, ये सब कार्य क्या है, तो ये सब आपका मुखिया का कार्य है। ठीक है, तो ये हो गया आपका सामाजिक विज्ञान का आंसर। अब यहाँ पे आप लोग तुरंत कमेंट कीजिए कि सामाजिक विज्ञान में आप लोगों ने कितना क्वेश्चन सही किया है, यानी कि टोटल आपका चालीस नंबर का टेस्ट हुआ था, एग्जाम हुआ था, उसमें से आप लोगों ने कितना मार्क्स लेकर के आए हैं, कमेंट कीजिए। ठीक है, चलिए अब यहाँ पे हम लोग संस्कृत के आंसर की को देखते हैं बच्चों। ठीक है, तो देखिए आपका संस्कृत का क्वेश्चन है, चलिए इसके एक एक क्वेश्चन के साथ हम लोग इसके आंसर को जानते हुए चलते हैं। ठीक है, तो देखिए आपका पहला क्वेश्चन क्या था संस्कृत में कि वह संस्कृता पठित्वा की ज्ञातम समर्था भावम, यानी कि संस्कृत पढ़ने से हमें क्या चीज़ का ज्ञान होता है। ठीक है, तो इससे हमें स्वयं संस्कृतम यानी कि स्वयं की संस्कृति का ज्ञान होता है। ऑप्शन नंबर ग इसका करेक्ट आंसर होगा। उसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन आपका क्या पूछा गया था कि पठित्वा ज्ञाता क्रियापदे का प्रत्यय, यानी कि पठित्वा जो आपका पद है तो इसमें कौन सा प्रत्यय है सो आपसे पूछ रहा है। ठीक है, तो इसमें जो आपका जो प्रत्यय है बच्चों ये आपका कतवा प्रत्यय है, ऑप्शन नंबर ख इसका करेक्ट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन देखिए आपका क्या पूछा था कि अत्यावश्यकम इत्यस्य संधि विच्छेद चिंतु, यानी कि जो आपका ये शब्द है अत्यावश्यकम, ठीक है, इसका संधि विच्छेद आपको करना है, इसका संधि विच्छेद क्या होगा, तो तीन का जो आपका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर घ हो जाएगा अति आवश्यकम। ठीक है, उसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन आपका क्या पूछा गया था कि संस्कृतम संस्कृतास कवि सिमरोनी का उच्यते, यानी कि संस्कृत के सबसे बड़े कवि कौन है इनमें से। ठीक है, तो ये आपका कौन है, कालिदास है, ऑप्शन नंबर ख इसका करेक्ट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन देखिए आपका क्या है कि जनाभि प्लस अहम अन्यो संधि संधि करुतु, यानी कि ये जो आपका वर्ड है जनाभि प्लस अहम, तो इसका संधि आपको करना है, इसका संधि क्या होगा, तो जो पांच का आपका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर घ हो जाएगा जनामयम। ठीक है, ऑप्शन नंबर घ इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा।
जनामयम, ठीक है। उसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन आपका झारखंड की संस्कृति से है, यानी कि झारखंड में इस पर्व को मनाया जाता है, ठीक। क्वेश्चन क्या है देखिए कि मांडा इति महत्वपूर्ण पर्व किसम प्रदेश से मनाते, यानी कि जो आपका मांडा पर्व है ये कौन से प्रदेश में मनाया जाता है? तो ये अभी बताएं आपको झारखंड प्रदेश में, यानी कि हमारे ही राज्य में यह मनाया जाता है। ऑप्शन नंबर घ इसका करेक्ट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन देखिए आपका क्या है कि मांडा इति पर्व कदा आयोजनते, यानी कि जो आपका मांडा पर्व है ये कौन से महीने में आपका आयोजन किया जाता है? तो ये आपका वैशाख मास है, ठीक है। कौन से महीने में? तो वैशाख मास है, यानी कि वैशाख में आयोजन किया जाता है। ऑप्शन नंबर ख इसका करेक्ट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन देखिए आपका क्या पूछा था कि मांडा पर्वणि जन कम पूजयति, यानी कि जो आपका जो मांडा पर्व होता है इसमें कौन से भगवान की, कौन से भगवान का इसमें पूजा किया जाता है? तो मैंने आपको पहले भी ये क्वेश्चन कराया हुआ है, इसमें आपका शिव की पूजा किया जाता है। किसका? शिव भगवान की, यानी कि शिवम का पूजा किया जाता है। ऑप्शन नंबर का इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए बच्चों, अगला क्वेश्चन आपका क्या था कि वच प्लस कथा, आपका इसका संधि क्या होगा सो आपसे पूछ रहा है। तो वच प्लस कथा का संधि आपका क्या हो जाएगा? तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका नौ का, वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी उक्तम, ठीक है। ऑप्शन नंबर ख इसका करेक्ट आंसर होगा उक्तम। अगला क्वेश्चन देखिए आपका क्या दिया गया है कि संधि विच्छेद कृत वधुस्तव, यानी कि जो आपका वधुस्तव है, ये जो आपका वर्ड है ना, इसका इसका संधि विच्छेद क्या होगा सो आपसे पूछ रहा है। तो दस का जो करेक्ट आंसर हो जाएगा बच्चों आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर ख हो जाएगा, वधु प्लस उत्सव वधु उत्सव, ठीक है। ऑप्शन नंबर ख इसका करेक्ट आंसर होगा। वधु उत्सव का जो आपका संधि विच्छेद हो जाएगा आपका वधु प्लस उत्सव हो जाएगा, ठीक है। तो ये आपका हो गया ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन का आंसर। चलिए अब सब्जेक्टिव क्वेश्चन के आंसर को आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं। क्या है सब्जेक्टिव क्वेश्चन आपका कि उधोलिखतानम शब्दाना विभक्ति वचन च लिखत, यानी कि यहाँ पे जो आपका शब्द लिखा गया है, विभक्ति लिखा गया, वचन लिखा गया है, ये आपका यहाँ पे संस्कृत, ठीक है। तो ये यहाँ पे कौन सा विभक्ति लिखा गया ये लगा है, इसमें आपका ये संस्कृतम आपका कौन सा वचन है, ठीक है। उसके बाद ये सब क्या है आपका, इसका भी आपका भरत हरिना, इसका भी यहाँ पे भी कौन सा विभक्ति लगा हुआ है, यहाँ पे आपका कौन सा वचन है उसके बारे में। फिर समाचार पत्र से इसमें आपका कौन सा विभक्ति है, कौन सा वचन है यहाँ पे उसको लिखना है। फिर रामायण में आपका कौन सा विभक्ति है, कौन सा वचन है, इसको लिखना है, ठीक है। तो चलिए पहले इसके क्वेश्चन सारे पढ़ लेते हैं, उसके बाद इसका आंसर को हम लोग देख लेंगे, ठीक है। उसके बाद था कि अधोलिखतानम शब्द स विलोम पद लिखा था, यानी कि ये जो शब्द है आपका नृप, भूमि, बहिर, एक, इसका विलोम शब्द आपको यहाँ पे लिखना है, ठीक है। उसके बाद था आपका रिक्त स्थानानि पूर्तया, यानी कि यहाँ पे जो आपका रिक्त स्थान दिया गया उसको आपको पूर्ति करना था। उसके बाद था कि संधि विच्छेद करोतु, इसका संधि विच्छेद आपको करना था, देवालय, विद्यार्थी, कपिस, ठीक है। उसके बाद था आपका अधो लिखितु पदेशु प्रकृति पद्य प्रत्यय विभाग कृतु, यानी कि यहाँ पे आपका कौन सा प्रत्यय लगा हुआ है सो आपको लिखना था, ठीक है। तो यहाँ पे चलिए इसका आंसर को हम लोग देख लेते हैं। तो यहाँ पे देख सकते हैं बच्चों, वहाँ पे आपका द्वितीय विभक्ति था, ठीक है, एक वचन था उसमें। तो यहाँ पे सारा का आंसर आपका लिखा हुआ है, ग्यारह नंबर का, बारह नंबर, तेरह नंबर, चौदह नंबर, पंद्रह नंबर, ठीक है। ऑफिशियल आंसर है बच्चों, ठीक है। तो इसे आप लोग देख सकते हैं। बाकी बात संस्कृत में अगर कोई भी त्रुटियां आपको लगा हो तो आप लोग उसे क्षमा कीजिएगा।
क्योंकि संस्कृत हम लोग बहुत ही कम पढ़े हुए हैं, ठीक है। फिर भी हमने आपको प्रयास किया सारा समझाने का आपको। और हाँ, ये वीडियो आपको कैसा लगा और संस्कृत में आप लोगों ने कितना क्वेश्चन सही किया बच्चों, कमेंट करके आप लोग जरूर बताइएगा, ठीक है, क्योंकि जितना मैंने आपको पढ़ाया था उससे आपका एक भी क्वेश्चन बाहर नहीं गया। और हाँ, फिर से मैं बोल रहा हूँ कि कौन कौन से बच्चे चाहते हैं कि हाँ सर अब स्टार्ट कर दीजिए, क्योंकि आपका दो महीने से भी कम का समय बचा हुआ है, ठीक है। weekly test का तो आपका क्वेश्चन आंसर अपलोड करेंगे ही करेंगे, लेकिन आपके अब फाइनल बोर्ड एग्जाम की भी तैयारी कराने वाला हूँ। तो चैनल पे आप लोग नए तो चैनल को सब्सक्राइब करके रख लीजिए, क्योंकि फाइनल बोर्ड एग्जाम से संबंधित जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन का वीडियो अपलोड होगा ताकि उसका नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके, ठीक है। तो चैनल पे आप लोग नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर कीजिए और इस वीडियो को जितना हो सके बच्चों आप लोग दोस्तों में शेयर जरूर कीजिएगा और इस वीडियो को लाइक करना नहीं भूलिएगा, ठीक है। और कमेंट करना तो भूलना ही नहीं कि आपको चाहते हैं कि हाँ अभी से ये तैयारी को स्टार्ट किया जाए और तो कुछ दिन बाद और तैयारी को स्टार्ट किया जाए, ठीक है। तो कमेंट करके जरूर बताइएगा। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करके दोस्तों में शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब करना नहीं भूलना है बच्चों, ठीक है। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, जोहार झारखंड।